हेलो दोस्तों, welcome to mechanical guide. Friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं industrial engineering की। दोस्त, industrial engineering का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये आपकी एक मैराथन क्लास होने वाली, एक क्लास सेमेस्टर पास वाली क्लास होने वाली है। इस वीडियो को जो स्टूडेंट शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखेंगे, निश्चित रूप से उनको एग्जाम में इसका बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, इस वीडियो में दोस्त हम वही सारे क्वेश्चन और आंसर्स आपको बताएंगे जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं जब आपका एग्जाम है। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। इससे पहले हमने दोस्त industrial engineering के टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर वीडियो बनाकर पहले ही बता रखा है, तो उस वीडियो को भी आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, और आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर industrial engineering का भी टॉप 5 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बता दीजिए, जैसे आपने सीएनसी का बताया था। ठीक है, तो हमने वो भी आप लोगों का वीडियो बनाकर दोस्त चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो इन दोनों वीडियो को देख लीजिएगा पहले, उसके बाद ही दोस्त इस वीडियो को देखिएगा। दोस्त टाइम को ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो ये मान लीजिए आपके 35 से 40 नंबर आसानी से आपके आ जाएंगे। ठीक है, इसकी पीडीएफ के लिए क्या करना है, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। ठीक है, इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएगी। इन दोनों को आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहीं पर हम पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है, तो बात करते हैं सबसे पहला दोस्त आपका क्वेश्चन जो है industrial engineering से प्रोडक्टिविटी क्या होती है। ठीक है, तो प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको दोस्त 2 से 3 स्टार आप लगाकर रख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बार पूछा जा चुका है और पूछा जाएगा इस बार भी। ठीक है, तो हम लोग जान लेते हैं आपका प्रोडक्टिविटी क्या होता है। देखिए, उत्पादन एक प्रक्रिया है, कहने का मतलब जो आपका प्रोडक्शन होता है वो क्या एक प्रोसेस है। ठीक है, जो निवेशित यानी इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट में क्या आएगा आपका, जैसे मानव पदार्थ यानी जो मैन है, ठीक है, पूंजी है यानी जो मनी है, जानकारी यानी कि इंफॉर्मेशन है, तथा इन सभी का क्या एक समूह है। समूह को निर्गत, निर्गत अवयव यानी एलिमेंट्स जैसे परिष्कृत उत्पाद तथा सेवाओं के एक विशिष्ट समूह में उचित गुणवत्ता यानी क्वालिटी तथा मात्रा में रूपांतरित करती है, जिससे उपक्रम के उद्देश्य को हासिल किया जाता है, किया जा सके। तो ये आपका क्या कहलाती है दोस्त, प्रोडक्टिविटी कहलाती है। अब प्रोडक्टिविटी का जो फार्मूला होता है दोस्त, हम लोग वो भी जानेंगे। हो सकता है प्रोडक्टिविटी आपसे 2 नंबर या 3 नंबर और पूछ ले और इसके साथ कोई एक अदर क्वेश्चंस लगा दे, क्योंकि इतना बड़ा दोस्त नहीं है, या फिर प्रोडक्टिविटी के साथ और भी कुछ पूछ लेगा आपका। ठीक है, देखिए प्रोडक्टिविटी हमने जान ली दोस्त क्या होता है। निवेश में कोई बदलाव किए बिना निर्गत को बढ़ाना ही उत्पादकता में वृद्धि कहला करना कहलाता है। कहने वाला जो आपने निवेश किया, जो इन्वेस्टमेंट किया है, उसमें आपका कोई चेंजमेंट नहीं होना चाहिए। ठीक है, उसको चेंजमेंट बिना किए उसमें क्या करना, निर्गत, ठीक है, उसमें क्या करना, आउटपुट में जो हमें क्या है वृद्धि करना, वो आपकी क्या कहलाती है, उत्पादकता कहलाती है। और प्रोडक्टिविटी का आपका फार्मूला क्या होता है, आउटपुट बटे इनपुट, ठीक है। तो इतना दोस्त आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ से आपके पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे। दोस्त जो लोग वीडियो को पूरा देखेंगे उनको एक चीज़ और समझ में आएगी कि आपको industrial engineering में पास कैसे होना है, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को मैं कहीं पर भी बता सकता हूँ, बीच में बता सकता हूँ, एंड में बता सकता हूँ या कहीं भी। तो इसके लिए आप अगर आपको चाहिए तो आप वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। अब बात करते हैं फैक्टर अफेक्टिंग प्रोडक्टिविटी, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है प्रोडक्टिविटी के जो फैक्टर्स हैं, मतलब प्रभाव डालेंगे क्या है, मैन पावर, ठीक है। मैन पावर आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। इक्विपमेंट, ठीक है, जो आपके इक्विपमेंट है और मशीनरी है, input materials, time, floor area, ठीक है, पावर और एनर्जी। तो कहने का मतलब आपको कोई भी प्रोडक्ट बनाना है या कोई भी आपने उद्योग लगाया है उसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ ज़रूरी है, ठीक है, कौन सा प्रोडक्ट आपको बनाना है उसके लिए आपको ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं दोस्त, ठीक है। आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी के इंपॉर्टेंस क्या है दोस्त, ये आपके वही टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको बता रहा हूँ जो मैंने वीडियो अपलोड किया था, ठीक है। जैसा मैंने आपसे कहा है कि 35 से 40 नंबर आपके इस वीडियो को देखने के बाद आ जाएंगे, तो बिल्कुल आसानी से आ जाएंगे क्योंकि लगभग पूरा पेपर आपका यहीं से फंसेगा, ठीक है। देखिए अभी मैं आपको क्वेश्चन बता दे रहा हूँ जो आपके एक्ट वगैरह अधिनियम दिए गए हैं, ठीक है, वो 101% एक से दो अधिनियम आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं, लिख कर ले लीजिए, ठीक है। देखिए विकसित तथा अविकसित देशों के लिए उत्पादकता की संकल्पना का एक महत्वपूर्ण स्थान होता है। कहने का मतलब जो आपका देश विकसित है और जो अविकसित है, ठीक है, दोनों ही देशों के लिए उत्पादकता यानी प्रोडक्शन के लिए एक संकल्पना, संकल्पना का एक महत्वपूर्ण स्थान है। दोनों ही स्थितियों में अधिकतम निर्गत प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले संसाधन सीमित होते हैं, ठीक है दोस्त। मैं ये भी आपको बता दूं, ये आपका पूरा थ्योरेटिकल होने वाला है पेपर, कोई भी न्यूमेरिकल वगैरह इसमें नहीं है। तो आपको थ्योरी इसमें बहुत ज़्यादा लिखनी है। मान लीजिए आपको कॉपी पूरी फुल करके आना है, कोई भी क्वेश्चन आपको दोस्त छोड़ना नहीं है। अगर आप छोड़ते हैं क्वेश्चन तो मान लीजिए आपके सीधे सीधे नंबर कट होते हैं। अगर आपको नहीं भी आता तो भी आपको लिख के आना है, ठीक है। उत्पादकता का विश्लेषण तथा मूल्यांकन ही उन अवस्थाओं और परिस्थितियों को इंगित, मतलब इंगित करता है, बताता है, जहां कार्यरत निवेशों में सुधार करके निर्गत में वृद्धि करना संभव होता है, ठीक है। ये इसका इंपॉर्टेंस था। नेक्स्ट आपका दोस्त क्वेश्चन बनता है, वर्क स्टडी क्या है। 100% आपका ये क्वेश्चन भी आपके बोर्ड एग्जाम पे आएगा। वर्क स्टडी क्या है, इसका इंट्रोडक्शन दीजिए या फिर इसकी डिफिनीशंस बताइए, कई तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो हम लोग बात कर लेते हैं वर्क स्टडी मतलब कार्य अध्ययन आपका देखिए क्या होता है। कहने वाले आप जो कार्य कर रहे हैं उसके बारे में अध्ययन करना, उसे कितनी सरलता से आप कर सकते हैं, यही एक तरह से हमारा क्या है, वर्क स्टडी कहलाता है।
अब आपको इसकी डिफिनीशन बता देता हूँ। कार्य अध्ययन का मूल्य उद्देश्य कार्य को सरल बनाना है। देखो मैंने अभी आपको बताया ना, जो आप कार्य कर रहे हैं उसे आप कितनी तरह से कर सकते हैं और कितनी सरलता से कर सकते हैं, ठीक है, तथा उसे न्यूनतम समय में तथा न्यूनतम श्रम द्वारा पूरा करना, कम से कम समय में तथा कम वर्कर्स के द्वारा उसे पूरा करना ही हमारा क्या कहलाता है दोस्त, वर्क स्टडी कहलाता है। दोस्त बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इस बात में वीडियो को एक लाइक करना और कमेंट करना बनता है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि अगले जो आपके वीडियोस हैं ना उनके नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए, इसलिए, ठीक है। अब बात करते हैं कार्य अध्ययन एक मुख्य मुख्य प्रबंध तकनीकी है। जो कार्य अध्ययन है आपका वर्क स्टडी एक मुख्य प्रबंध तकनीकी है जो उत्पादन गतिविधियों की यानी इम्प्रूव करने के लिए प्रयोग की जाती है, ठीक है। कहने वाला जो आपकी कार्य अध्ययन एक मुख्य प्रबंध तकनीकी है, इसका हम लोग यूज़ किस लिए करते हैं, इम्प्रूवमेंट करने के लिए करते हैं। आपको समझ में आ गया। वर्क स्टडी हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है दोस्त। संयंत्र तथा उपकरण उपकरण के अधिक प्रभावी प्रयोग में, मानव प्रयासों के अधिक प्रभावी प्रयोग, मानव कार्यों के मूल्यांकन में। तो इतना आपको दोस्त समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं हम लोग वर्क स्टडी की डिफिनीशंस जो दे रखी है, इसकी बात कर लेते हैं। कार्य अध्ययन एक ऐसी तकनीकी है जो उच्च उत्पादकता के लिए कार्य को डिजाइन करके अथवा पूर्व स्थापित कार्य को उन्नत विधियों द्वारा व्यर्थ समय को घटाकर व उत्पादकता को बढ़ाकर लागत में न्यूनतम करती है। कहने का मतलब आपकी वर्क स्टडी एक की जो डिफिनीशन एक ऐसी प्रोसेस है, इसकी सहायता से हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रोडक्टिविटी यानी उत्पादकता को बढ़ा सकते हैं। कैसे? जो आपकी पुरानी जो प्रोसेसेस हैं जिनसे प्रोडक्ट आपका बन रहा था उसको हम लोग सरल करके उसमें और नई नई तकनीकों का यूज़ करके, ठीक है, और उसमें जो समय लग रहा है उसके समय को कम करके, इस तरह से हम लोग प्रोडक्टिविटी को क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। और ये किसके द्वारा हम लोग करेंगे दोस्त, वर्क स्टडी के द्वारा करते हैं, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं जो इम्पोर्टेंस जो है आपका जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्या होते हैं, वर्क स्टडी के जो उद्देश्य हैं वो क्या है, उनकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं। कार्य अध्ययन प्रबंध एवं निरीक्षण के लिए सेवा का कार्य करता है तथा निम्न उद्देश्यों की पूर्ति के लिए अपनाया जाता है। दोस्त मैं यही फिर से कहना चाहूँगा, जिस स्टूडेंट को लगता है कि उनकी किसी भी सब्जेक्ट में सिक्स सेमेस्टर में बैक आ जाएगी तो वो हमारे द्वारा जो प्रोवाइड किया है कि टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनकी वीडियो को एक बार जरूर देख लें। और लास्ट मोमेंट में जो हमारा वीडियो आता है टॉप फाइव क्वेश्चन में, जिनमें से लगभग तीन से चार क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके पेपर फंसते हैं, उन वीडियो को देख लीजिए। और जो हमारी ये महामैराथन क्लास चलती है लास्ट में, एक क्लास सेमेस्टर पास की, इस वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो आप ये मान लीजिए हंड्रेड परसेंट आपकी बैक नहीं आएगी। और जो स्टूडेंट पढ़ने में अच्छे हैं थोड़े से, तो वो पैंतीस से चालीस नंबर आसानी से लेकर आते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट आपका दिया गया है, उसकी बात कर लेते हैं कार्य अध्ययनकर्ता के आवश्यक गुण। तो जो आपके कार्य हैं उसके आवश्यक जो गुण हैं उनकी बात हम लोग कर लेते हैं। देखिए, एक व्यक्ति जो कार्य अध्ययन कर रहा है में तकनीकी योग्यता होने के साथ साथ निम्न गुणों का भी होना आवश्यक है, ठीक है। वह शोध मतलब कि जो आपका है विकास, कहने का मतलब जो कार्य स्टडी कर रहा है उसमें क्या होनी चाहिए, एक तरह से नई रिसर्च करने की क्षमता होनी चाहिए, ठीक है, नए विकास करने की, इम्प्रूवमेंट करना चाहिए, इच्छुक होना चाहिए, ये सब उसमें क्या होने चाहिए, गुण होने चाहिए। वह तकनीकी ज्ञान से परिपूर्ण एवं अनुभवी होना चाहिए, ठीक, क्या होना चाहिए, उसके पास तकनीकी ज्ञान होना चाहिए, टेक्निकल ज्ञान होना चाहिए, ठीक है, और परिपूर्ण अनुभ-, अनुभवी होना चाहिए। ये क्या है इसके दोस्त गुण दे रखे हैं। वह सत्य निष्ठा एवं कर्म में विश्वास रखने वाला होना चाहिए। जैसे दोस्त आप लोगों ने आईएमईडी में एक लीडरशिप के गुण पढ़े थे, उसी तरह इसके भी हैं यहाँ पर, ठीक है, तो ज़्यादा चेंजमेंट इसमें नहीं है, ठीक है। परिश्रमी, प्रयत्नशील तथा आत्मविश्वासी होना चाहिए, ठीक है। दूरदर्शी लीडर इच्छा शक्ति से परिपूर्ण होना चाहिए, दूर तक की सोचने वाला होना चाहिए जो आपका लीडर है, और इच्छा शक्ति से परिपूर्ण होना चाहिए, खुद ही मोटिवेशन होना चाहिए, ठीक है। समय का मूल्य पहचानने वाला होना चाहिए, ठीक है। कहने वाला जो समय का मूल्य है वो पहचानने वाला होना चाहिए, जिस समय में जो कार्य को दिया गया उसी समय पे करना चाहिए और पूर्ण होना चाहिए, ठीक है। दोस्त वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसकी पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, पीडीएफ आपको इसकी हमारी टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी जाएगी, व्हाट्सएप ग्रुप पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा, दोनों का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रखा है। अगर टेलीग्राम चैनल लिंक से ज्वाइन नहीं होता है तो दोस्त आप mechanical guide लिख कर भी सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं कार्य अध्ययन के दौरान ली जाने वाली सावधानियां। जब आप कार्य अध्ययन कर रहे हैं मतलब वर्क स्टडी कर रहे हैं तो उसके दौरान ली जाने वाली जो सावधानियां हैं कौन कौन सी। दोस्त इन सब में जब आप जब आप पढ़ते हैं ना तो खुद को इनकी जगह पर रख कर देखिएगा, तभी आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। वर्क स्टडी को कार्य स्थल पर जाकर श्रमिकों के श्रमिक से बातचीत करनी चाहिए, ठीक है। वर्क स्टडी को कार्य स्थल पर कहने वाला जो आपकी वर्क स्टडी हो रही है, जहाँ पर जो आपका लीडर है कहाँ पर जाएगा, वर्कर श्रमिक जो है उनके पास जाएगा, बातचीत करेगा तथा उनकी समस्याओं को व्यक्तिगत रूप से समझना, जो वर्कर्स हैं उनकी जो समस्याएं हैं व्यक्ति रूप से उनको समझना और उनको सॉल्व करना, ठीक है। ये सावधानियां हमें रखनी चाहिए। ये मान लीजिए अगर जब आपके वर्कर्स काम ही नहीं करेंगे तो प्रोडक्शन आपका कहाँ से होगा, ठीक है। प्रोडक्ट जब प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो प्रोडक्टिविटी भी आपकी इंप्रूवमेंट नहीं होगी। वर्क स्टडी से संबंधित कोई भी बात श्रमिकों से छिपानी नहीं चाहिए, अन्यथा अविश्वास का माहौल बनेगा। कहने का मतलब जो आपका कार्य अध्ययन है उससे संबंधित कोई भी बात है तो आपको वर्कर्स को आसानी से बता देनी चाहिए, ठीक है, उनसे छिपानी नहीं चाहिए। अगर उन्हें बाद में किसी और से भी पता चलेगा तो एक तरह से आपके ऊपर से उनका विश्वास उठ जाएगा, अविश्वास का माहौल बनेगा, ठीक है। श्रम उत्पादकता बढ़ाने से पहले मशीन व संयंत्रों का उत्पादकता बढ़ाने की चेष्टा करना चाहिए। कहने का जो आपका श्रमिक है, मैन पावर को हमें बढ़ाने से पहले आपकी जो मशीन्स हैं उनकी उत्पादकता हमें बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। कारखानों या उद्योगों में कार्य अध्ययन करने से पूर्व कार्य स्थल के वातावरण को भी आवश्यक सुधार किए जाने चाहिए। कहने वाला जो आपका कारखाना है, उद्योग है, इसमें क्या है, कार्य अध्ययन वर्क स्टडी करने से पूर्व हमें कार्यस्थल जो है आपका, उसका जो इन्वायरमेंट है उसके बारे में सोचना चाहिए, उसमें क्या करना चाहिए, थोड़ा सुधार करना चाहिए। ठीक है, कार्य अध्ययनकर्ता को कई आदेश स्वयं नहीं देने चाहिए, बल्कि यह कार्य फोरमैन के माध्यम से कराना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये आपका क्या था, वर्क स्टडी के ऑब्जेक्टिव्स थे। तो ये सारे आपके पूछे जाने वाले हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आंसर, वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर अब दिया गया है आपका टेक्निक्स ऑफ वर्क स्टडी। ठीक है, तो बात कर लेते हैं टेक्निक्स ऑफ वर्क स्टडी। कार्य अध्ययन दो विशिष्ट तकनीकों द्वारा किया जाता है। ठीक है, दौरान ही तकनीकी अलग-अलग ढंग से अपना महत्व रखती है। कहने वाला कार्य विधि अध्ययन से और कार्य मापन से। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कार्य विधि अध्ययन की, मेथड स्टडी की। तो इसकी बात अगर हम लोग कर लेते हैं, देखिए कार्य विधि अध्ययन किसी कार्य को करने की वर्तमान विधि या भविष्य से लिए प्रस्तावित विधि का क्रमबद्ध क्या होता है आपका सिस्टमेटिक रिकॉर्डिंग तथा क्रांतिक परीक्षण यानी क्रिटिकल आपका एग्जामिनेशन करना है, जिससे कि नई एवं अपेक्षाकृत सरल एवं प्रभावी विधियों को विकसित करके लागू किया जा सके और लागत भी कम हो। कार्य विधि अध्ययन आपका यही है। इसके अंतर्गत क्या है आपका, जो आपका कार्य है, किसी भी कार्य को वर्तमान समय से भविष्य से आपकी पहले से पूर्व जो चली आ रही है, इन प्रोसेस को क्या करना, हमें इसमें अध्ययन करना और इनको थोड़ा सरल बनाना। ठीक है, यही है आपका, इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं दोस्त कार्य मापन क्या होता है आपका, देखिए ठीक है, वर्क मेजरमेंट। विधि अध्ययन द्वारा किसी कार्य हेतु उन्नत विधि की स्थापना पश्चात उस कार्य को उसी विधि से करने में कितना समय लगना चाहिए। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर कार्य मापन तकनीकी या समय अध्ययन के द्वारा अध्ययन के द्वारा पास किया जाता है। ठीक है, कहने का मतलब आपका जब भी आपका कोई प्रोडक्ट बन रहा है उस पर उस प्रोडक्ट बनने में कितना समय लगना चाहिए टोटल, कहीं उससे ज़्यादा समय तो नहीं लग रहा है, ये हम किसके द्वारा करते हैं, कार्य मापन वर्क मेजरमेंट के द्वारा करते हैं, पता हमें चलता है। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया होगा। किसी, किसी जॉब को करने के लिए उसमें निहित कार्य को छोटे-छोटे भागों में विभाजित कर विभाजित कर उनको मापने मापे जाने के कारण इसे कार्य मापन तथा कार्य की मात्रा को मापने की इकाई समस्या समय होने के कारण इसे समय अध्ययन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इन दोनों में रिलेशन दिया गया है, relationship between method study and work measurement. तो कई बार दोस्तों इनमें संबंध पूछा जा चुका है, तो बिल्कुल ऐसे ही आपको लिखना है। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको करना है यहाँ पर कार्य अध्ययन लिख देना है, ठीक है, बीच में, और एक साइड आपको लिख देना है विधि अध्ययन और दूसरी साइड आपको लिख देना है कार्य मापन। ठीक है, तो कहने का मतलब उद्देश्य इसका क्या होता है, विधि अध्ययन का उद्देश्य उत्पादक उत्पादन विधि में सुधार। जो आपका प्रोडक्शन हो रहा है इसका मेन मोटिव यही है कि जो आपका प्रोडक्शन हो रहा है इसमें क्या करना है, इसको सुधार करना। ठीक है, प्रोडक्शन कहीं कम तो नहीं हो रहा है, इसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना। और कार्य मापन क्या है, उद्देश्य इसका यह रहता है मानक समय की गणना करना। जिस प्रोडक्ट को जितना समय में बनना चाहिए वो प्रोडक्ट उतनी समय में ही बन रहा है या नहीं बन रहा है, ये इसका काम होता है। ठीक है, अध्ययन हेतु कार्य का चयन करना। ठीक है, क्या करना, अध्ययन हेतु कार्य का चयन करना, मापे जाने वाले कार्य का चयन करना, वर्तमान विधि की गतिविधियों को रिकॉर्ड करना। ठीक है, संबंधित सभी आंकड़े रिकॉर्ड हैं। तो ये आपको ये दे रखे हैं, इनको आप लोग देख लीजिएगा, इन दोनों के बीच में रिलेशन। अब बात करते हैं उत्पादकता वृद्धि में कार्य अध्ययन की भूमिका। कहने का मतलब जो आपकी प्रोडक्टिविटी है उसमें जब वृद्धि होगी तो उसमें कार्य अध्ययन की क्या भूमिका होगी, इसकी बात यहाँ पर की गई है। तो कहने का मतलब जब हम किसी भी चीज़ में वर्क स्टडी करते हैं तो क्या करते हैं, उसका जो प्रोसेस होता है पूरा उसको हम लोग सरल करने की कोशिश करते हैं और उनमें जो नई चीज़ ऐड कर सकते हैं सरलता से उनको करने के लिए करते हैं। ठीक है, कार्य अध्ययन एक महत्वपूर्ण प्रबंध टूल है जिसका प्रयोग उच्च उत्पादकता प्राप्त हेतु किया जाता है। कहने का मतलब जो आपकी प्रोडक्टिविटी है उसको बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसका संबंध मानव द्वारा कृत कार्य, कार्य करने की विधि तथा निष्पादन, ठीक है, के मानक स्टैंडर्ड ऑफ परफॉर्मेंस से होता है। नवीनतम तथा उन्नत तकनीकी और उत्पाद की दक्ष विधियों का प्रयोग करके ही कोई उद्योग या संगठन प्रतिस्पर्धी के इस दौर में बना रह सकता है। कहने का मतलब मान लीजिए दो कंपनियाँ हैं, ठीक है, दोनों एक दूसरे की क्या है, कंपटी कंपटीशन में है, मतलब प्रतिस्पर्धी हैं, ठीक है। तो इन दोनों में से वही कंपनी आगे निकलेगी जो इन चीज़ों का यूज़ कर रही, वर्क स्टडी का यूज़ कर रही होगी, ठीक है। वर्क स्टडी में ज़्यादा ध्यान दे रही होगी। जब आप वर्क स्टडी में ध्यान देंगे तो इससे क्या होगी, आपकी प्रोडक्शन में इंप्रूवमेंट होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, आपकी इसमें वृद्धि होगी, तो वही कंपनी आगे बढ़ेगी, ठीक है। उत्पादकता की दक्षता को बढ़ाने के लिए उद्योग, उपकरण तथा श्रमिक के बेहतर बेहतर उपयोग की आवश्यकता होती है। अब आपका नेक्स्ट दोस्त है, इस चैप्टर से भी आपके काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मेथड स्टडी। अभी हमने दोस्त बात की वर्क स्टडी की, अब हम लोग दोस्त बात करने वाले हैं मेथड स्टडी आपका देखिए क्या होता है। तो यहाँ पर मेथड स्टडी की डिफिनीशन दी गई हुई है। कोई भी आप प्रोडक्ट अगर बना रहे हैं, उस प्रोडक्ट को बनाने की विधि क्या है, ठीक है, किस विधि का यूज़ किया गया है, यही आपकी मेथड स्टडी है। और मेथड स्टडी में हम उस विधि को बिल्कुल सरल करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मेथड स्टडी के अंदर इसी चीज़ का हम इसमें स्टडी मतलब करते हैं, कार्य करते हैं। तो बात करते हैं इसकी डिफिनीशन क्या है, वो बात कर लेते हैं। किसी कार्य को करने की वर्तमान विधि या भविष्य के लिए प्रस्तावित विधि का क्रमबद्ध अभिलेखन तथा क्रांतिक परीक्षण करना, जिससे कि नई एवं अपेक्षाकृत सरल एवं प्रभावी विधियों को विकसित करके लागू किया जा सके और लागत भी कम की जा सके। देखिए मैंने बताया ना आपको, कहने का मतलब आपका जो आपकी किस जो आपकी मान लीजिए आप कोई पार्ट बना रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए आप ब्रेक बना रहे हैं, आपकी बहुत समय से जो एक पुरानी प्रोसेस है वो चली आ रही है, ठीक है, कि हाँ हम इसी प्रोसेस से इसी मेथड का यूज़ करके हम ब्रेक बनाते हैं, तो आपको कुछ एक नया करना चाहिए, ठीक है। जब आप वो नया कर रहे हैं तो ये देखिए कि हाँ उससे कम समय में हमारी बन रही है या फिर उसमें जो उसकी लागत लग रही है वो कम है, इन सब में क्या चेंजमेंट करना है आपकी क्या कहलाती है मेथड में, मेथड स्टडी। इतना आपको तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। कार्यविधि अध्ययन का संबंध अधिक दक्ष तथा मितव्ययी कार्यविधियों के विकास से है। डिजाइन इंजीनियरिंग प्रोसेस इंजीनियर तथा विधि विश्लेषक के समूह प्रयासों से ही इन विधियों का उचित विकास संभव हो पाता है। वर्तमान विधियों विधियों में लगातार सुधार की आवश्यकता है। साथ ही एक दक्ष वास्तविक कार्यविधि को विकसित करने के लिए विशेष प्रयास किए जाने चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं objective of method study. Method study के ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं उनकी बात कर लेते हैं। प्रक्रमों तथा कर्मचारियों में सुधार, ठीक है, संयंत्र तथा उपकरणों के डिजाइन में तथा कारखाने में कार्यस्थल के लेआउट में क्या करना चाहिए, सुधार करना चाहिए। मानवीय प्रयासों में बचत तथा अनावश्यक थकान में कमी, श्रम शक्ति, ठीक है, मशीनिंग तथा पदार्थों में प्रयोग में सुधार, सर्वोत्तम विधि का मानकीकरण करना चाहिए, कार्यकारी दशाओं में सुधार। अब बात करते हैं, देखिए आपके जो चार्ट दिए गए हैं, प्रोसेस एनालिसिस, प्रोसेस चार्ट आपका बहुत सारे आपके चार्ट दोस्त दिए गए हैं। प्रोसेस चार्ट हो गया आपका, फ्लो चार्ट हो गया, थर्मलिंक्स हो गया, इन सब के चार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछे भी जा चुके हैं, जैसे आपका सीमो चार्ट हो गया। तो इनको मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी दोस्त बताने की कोशिश करूंगा क्योंकि नहीं तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है।
और इसकी पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से प्रोवाइड आपको करा ही दी जाएगी, ठीक है। बस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने एक दोस्त के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उसकी भी हेल्प हो जाएगी और हमारी भी हेल्प हो जाएगी। अब बात करें दोस्त आपका फ्लो चार्ट क्या होता है, यानी जो आपका प्रोसेस चार्ट है वो क्या होता है, इसकी बात कर लेते हैं। प्रक्रम विधि का अध्ययन करने तथा सरल रूप में समझने के लिए प्रक्रम विश्लेषण किया जाता है, ठीक है। गिलब्रेथ दंपति ने सर्वप्रथम प्रक्रम चार्ट को बनाने के लिए प्रतीक चिन्ह का उपयोग किया। जो आपके गिलब्रेथ दंपति थे, पति पत्नी थे, यानी उन्होंने सर्वप्रथम कितने चिन्ह दिए थे? सर्वप्रथम उन्होंने लगभग चालीस चालीस जो आपके प्रतीक चिन्ह है उनका उपयोग किया था, परंतु अब वो सारे चालीस को यूज़ नहीं किया जाता, कुछ गिने चुने ही चिन्हों का यूज़ किया जाता है, यानी प्रतीक का यूज़ किया जाता है। परंतु अब केवल पांच प्रतीक चिन्ह ही वास्तव में प्रयोग में लाए जाते हैं, जो सभी कार्यों को पूरा वर्णन करने के लिए पर्याप्त हैं। ये आपका किस में आता है दोस्त? प्रोसेस चार्ट में आता है। तो जहाँ कहीं भी आपको अगर ये सिंबल मिलता है, ये सिंबल आपके पूछे भी जा सकते हैं दोस्त। तो ये आपका दोस्त ऑपरेशन का सिंबल होता है। ऐसा जब आपका कहीं ऐसा बना है और ऐसे बीच में इसमें कट है, तो ये मान लीजिए आपका ऑपरेशन का सिंबल होता है, ठीक है। और बगल में जो इसकी थ्योरी लिखी वो आप लोग पढ़ सकते हैं बहुत आसानी से, ठीक है। इसके बाद अगर यहाँ पर आपको कभी ऐसा सिंबल बना मिल जाता है कंपनियों में, जब आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा, या फिर वर्कशॉप अगर गए तो उनमें मशीनों में हो सकता है बना हो, तो ये आपका क्या किसका सिंबल होता है? निरीक्षण का, यानी इंस्पेक्शन का। तो वहाँ पर किस चीज़ का वर्क चल रहा है, काम चल रहा है, इंस्पेक्शन का काम चल रहा है। और जो मैंने पहला ऑपरेशन वाला बताया, अगर आपको वो सिंबल कहीं पर बना मिलता है तो ये समझ लीजिएगा वहाँ पर ऑपरेशन हो रहा है उस प्रोडक्ट पर। इतना आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आपको जो सिंबल दिख रहा है दोस्त, अगर आपको ऐसा सिंबल कहीं बना मिलता है तो ये किसका होता है आपका? ट्रांसपोर्ट का, ठीक है। तो इस ये सिंबल आपका किसका होता है? ट्रांसपोर्ट का, ऐसा या फिर ऐसा, दो सिंबल आपके, ठीक है। नेक्स्ट आपका सिंबल अगर ऐसा कहीं पर आपको देखने को मिलता है, मतलब आपका ये सिंबल किसका होता है? डीले का होता है, देरी का, ठीक है। नेक्स्ट आपका ये सिंबल अगर आपको ऐसा सिंबल आपने देखा होगा कि जो आपके ट्रक वगैरह होते हैं वो एक ऐसा सिंबल पीछे उनके लगा होता है, ठीक है, जो ट्रॉलियाँ होती हैं उनमें, तो क्या मतलब होता है? स्टोरेज का सिंबल है ये, ठीक है। ये सिंबल आपके पूछे भी जा सकते हैं, इसी तरह आपके दे रखे हैं, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। अब फ्लो चार्ट की बात कर लेते हैं दोस्त, आपका फ्लो चार्ट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्त। इससे पहले हमने industrial engineering के टॉप फाइव क्वेश्चन पर वीडियो बनाई है, जो कि हंड्रेड परसेंट जिनमें पाँच क्वेश्चन में से तीन क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम पे मिलने वाले हैं, ठीक है। और जो आपके टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन अगर आप उनको पढ़ लेते हैं पूरा, तो ये मान लीजिए आपका पेपर बहुत अच्छी तरह से निकल जाएगा, आपके पैंतीस से चालीस नंबर आ जाएंगे। इन सभी की पीडीएफ हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर mechanical guide पर प्रोवाइड करा दी है, तो वहां से आप डाउनलोड करके ले सकते हैं, ठीक है। बस आपको करना है क्या है, इसके लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने एक दोस्त के साथ वीडियो को शेयर भी करना है। अब बात कर लेते हैं दोस्त हम लोग फ्लो चार्ट आपका देखिए क्या होता है। प्रक्रम में सभी ऑपरेशन, निरीक्षण।
विभिन्न स्थानांतरणों तथा महत्वपूर्ण बिंदुओं को अंकित करने वाले आरेख को फ्लो प्रोसेस चार्ट कहते हैं। कहने का मतलब आपका प्रक्रम, कोई भी आपका प्रोसेस चल रहा है जिसमें आपका सभी क्या है ऑपरेशंस, जो आपका निरीक्षण यानी इंस्पेक्शन, विभिन्न स्थानांतरणों तथा महत्वपूर्ण बिंदुओं को क्या करना, अंकित मतलब दर्शाने के लिए आरेख को हम लोग क्या करते हैं, फ्लो प्रोसेस चार्ट कहते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव्स मिल जाएंगे फ्लो प्रोसेस चार्ट के, तो उसको देख लीजिए। किसी प्रक्रम, अ, किसी प्रक्रम में होने वाली घटनाओं के संपूर्ण क्रम को देखना, ठीक है, ये क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है। लेआउट में सुधार करना, पदार्थ हस्तांतरण को बेहतर बनाना, मतलब मटेरियल जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में क्या करना, बेहतर बनाना, ठीक है। तो इसके क्या ऑब्जेक्टिव्स दोस्त दिए गए हैं, तो इनको आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा मैं जल्दी करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि नहीं दोस्त वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, फिर सब चीज़ इसमें कवर नहीं हो पाएगी। तो मैं सोच रहा हूँ इसी वीडियो में सब चीज़ कवर हो जाए और आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन हो जाए। तो सब बात करते हैं types of flow process chart आपका, तो कौन कौन से होते हैं देखिए, मैन फ्लो प्रोसेस चार्ट, ठीक है, मटेरियल फ्लो प्रोसेस चार्ट और मशीन फ्लो प्रोसेस चार्ट। तो देख लेते हैं इनको हम लोग एक बार, ठीक है। Operation flow, operation process chart जो दोस्त आपका होता है, यह चार्ट उपयुक्त पांच चिन्हों में से केवल दो अर्थात ऑपरेशन तथा निरीक्षण के चिन्हों को मिलाकर यह चार्ट बनाया जाता है। कहने वाला जो आपका दोस्त यह चार्ट आपका उपयुक्त पांच चिन्हों में से केवल दो चार्टों को मिलकर ही बनाया जाता है। चा-, आ, मतलब उसको चिन्ह को देखकर ही बनाया जाता है। एक आपका ऑपरेशन का सिंबल हो गया, एक निरीक्षण का सिंबल हो गया, ठीक है, मिलकर ही बनाया जाता है। यह चार्ट प्रक्रम के ओवरऑल दृश्य को प्रस्तुत करता है। यह उन बिंदुओं का ग्राफीय चित्रण है जहां पदार्थ प्रक्रम के प्रक्रम से संबंधित सभी ऑपरेशन तथा निरीक्षण के क्रम को भी दर्शाता है। अब यहाँ पर दोस्त एग्जाम्पल के लिए काफ़ी ज़्यादा दिए गए, ये पूरा एक एग्जाम्पल है ये वाला जो हमने दे रखा है, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। बस इतना ज़रूर कहूँगा जो वीडियो देख रहे हैं उनको इस चीज़ का बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। अब आपका आ गया थर्बलिक्स, जो आपका है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आपका, और कई बार पूछा भी जा चुका है। कार्यचक्र की समस्त आधारभूत गतियों को व्यक्त करते, करते हैं तो थर्बलिक्स का प्रयोग करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, थर्बलिक्स का प्रयोग करते हैं अतः माइक्रो, ठीक है, करते हैं, क्या करते हैं, थर्बलिक्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। माइक्रोन्स को स्टडी को सरल बनाने हेतु सभी ह्यूमंस एक्टिविटीज़ को उनके उद्देश्यों के अनुरूप छोटे छोटे अवयवों में क्या कर दिया जाता है दोस्त, बांट दिया जाता है तथा गतियों को थर्बलिंग्स का नाम दिया है। अतः प्रारंभ में सोलह थर्बलिंग्स का प्रयोग किया गया। समय व गति अध्ययन में थर्बलिंग्स का प्रयोग आवश्यक है। ठीक है, तो काफ़ी बार ये पूछा जा चुका है, तो इसके सिंबल्स भी दे रखे हैं यहाँ पर। देखिए यहाँ पर थर्बलिंग्स नेम दे रखा है हमने, पूरा इसका चार्ट बना रखा है। थर्बलिंग्स नेम हो गया, या आपका डिस्क्रिप्शन हो गया, शॉर्ट नेम इनका हो गया, क्या है इनके जो फर्स्ट लेटर है उसके हिसाब से इनका शॉर्ट नेम हम लोग डिनोट करते हैं। ठीक है, इतना आपको दोस्त समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट आपका जो दिया गया उसकी बात कर लेते हैं। इनके जो दे रखे हैं पूरे आप लोग इनको देख सकते हैं और पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट आपका आता है मोशन स्टडी, गति विश्लेषण। तो गति विश्लेषण को भी एक बार देख लेते हैं, ये क्या होता है आपका गति विश्लेषण। किसी क्रिया का विश्लेषण जब एक श्रमिक की व्यक्तिगत गतियों के पदों में किया जाता है तो क्या कहलाता है आपका, गति विश्लेषण कहलाता है। ठीक है, गति विश्लेषण में किए जाने वाले पद निम्न हैं। तो क्या है गति विश्लेषण पर अध्ययन किए जाने वाले ऑपरेशन का चयन करना, ऑपरेटर द्वारा किए जाने वाली क्रियाओं की सूची तथा चार्ट बनते हैं। जो आपका ऑपरेटर है यानी वर्कर है जो कार्य कर रहा है उसकी क्या बनेगी सूची और उसका चार्ट बनता है। उत्पादक तथा निष्क्रिय गतियों की पहचान करते हैं। ठीक है, आवश्यक तथा गैर उत्पादक गतियों को समाप्त करते हैं। अब बात करते हैं आपका माइक्रो मोशन स्टडी दे रखा है दोस्त। माइक्रो मोशन स्टडी आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। यह एक सर्वोत्तम तकनीकी है जिन ऑपरेशंस में वर्किंग साइकिल बहुत छोटी हो तथा 2000 बार दोहराई जा रही हो। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दिया गया है, जो आपका दिया गया है पैकिंग ऑफ फूड कैंस। ठीक है, इसके अंतर्गत क्रिया इतनी तीव्र होती है। तो ये आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है माइक्रो मोशन स्टडी, तो एक बार इसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ठीक है, काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है। यहीं पर इसका दिया गया principle of micro motion study भी दी गई हुई है, तो इसको भी आप लोग एक बार देख लीजिएगा। अब बात कर रहे हैं दोस्तों आपका जो सीमो चार्ट होता है, कई बार पूछा जा चुका है और इस बार भी मुझे लग रहा है आपका सीमो चार्ट पूछा जाने वाला है। यह चार्ट फिल्म विश्लेषण पर आधारित है। यह ऑपरेटर, ऑपरेटर शरीर अंगों की संगठित व समन्वयीय गतिविधियों का ग्राफीय चित्रण है। इसमें वर्कर साइकिल को थर्बलिंग, थर्बलिंग के र, थर्बलिंग में रखकर व्यक्त करो वह थर्बलिंग पूर्ण होने में लगा समय चार्ट में नोट करते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, राइट लेफ्ट हैंड चार्ट की भांति इस सीमो चार्ट को एक समान पैमाने में दर्शाने के लिए बनाते हैं। ठीक है, क्या है आपका सीमो चार्ट में एक समान दर्शाने के लिए बनाते हैं। यह चार्ट मुख्यतः तीव्र पुनरावृत्ति व पुनरावृत्ति व अल्पकाल वाले ऑपरेशनों को प्रदर्शित करता है आपका सीमो चार्ट। ठीक है, यहाँ पर सीमो चार्ट का पूरा ब्यौरा दे रखा है, तो इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट आपका है दोस्त, यहाँ पर बात करते हैं हम लोग जो दे, दे रखा है वर्क मेजरमेंट। तो वर्क मेजरमेंट की अगर हम बात करें यहाँ पर, देखिए वर्क मेजरमेंट में क्या है, वर्क मेजरमेंट मेजरमेंट के समूह किसी ऑपरेशन परफॉर्मेंस में लगने वाले समय को मापने का साधन है। ठीक, कहने का मतलब आपका वर्क मेजरमेंट क्या है, किसी जो आपका ऑपरेशन परफॉर्मेंस में लगने वाला जो समय है, किसी प्रोडक्ट में जो आपका ऑपरेशन हो रहा है उसमें जो लगने वाला समय है वो क्या है, आपका वर्क मेजरमेंट के द्वारा हम लोग मापते हैं। ठीक है, उस प्रभावी समय से अलग करता है। अतः टाइम मेजरमेंट दो प्रकार का होता है आपका, एक होता है स्टैंडर्ड टाइम मेजरमेंट और एक आपका एक्चुअल टाइम मेजरमेंट। तो बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पर आपका जो स्टैंडर्ड टाइम दे रखा है उसकी भी करेंगे और एक्चुअल की भी बात करेंगे। तो पहले इससे इसके यूजेस देख लेते हैं। उससे पहले क्रिया में लग रहे निष्प्रभावी समय की पहचान करने के लिए, ठीक है, क्रिया में जो आपका निष्प्रभावी मतलब जिसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है, वैसा समय अगर कोई हमारा लग रहा है तो इसका हम लोग किसका यूज़ करेंगे, किसके द्वारा हम लोग पता करते हैं दोस्त, जो आपका दे रखा है वर्क मेजरमेंट से। ठीक है, नेक्स्ट आपका दे रखा है विकल्प के तौर पर प्रयोग होने वाली विधियों की दक्षताओं की तुलना करने के लिए। इसी तरह इनके यूजेस काफ़ी सारे दे रखे हैं तो आप लोग पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं आपका जो टाइम स्टडी दे रखा है उसके बारे में बात करें। टाइम स्टडी में किसी प्रोडक्शन वर्क को, किसी प्रोडक्शन वर्क को करने के लिए रिकॉर्ड करें, अध्ययन करने की तकनीकी को टाइम स्टडी कहते हैं। इसी तरह आपका जो मोशन स्टडी दे रखा है, किसी भी प्रोडक्शन वर्क में प्रयुक्त मशीन, मशीन व श्रमिक की गतियों का अध्ययन कर अवांछित गतियों को दूर करना व कार्य करने की विधि को अध्ययन सरल प्रभाकर क्या कर सरल बनाकर व क्रमबद्ध करना ही क्या आपका कहलाता है, मोशन स्टडी आपका कहलाता है। इसी तरह आपका दे रखा है दोस्त यहाँ पर time and motion study, work performance हेतु उपयोग में आने वाली व प्रस्तुत उपकरण, मशीन, पदार्थ व विधियों का विश्लेषण है, टाइम मोशन स्टडी कहलाती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये दे रखा है फॉर लेबर के लिए, फॉर सोशल के लिए, of mentions and motion and times, तो ये सब दे रखा है, आप लोग पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों आपके जो अलाउंसेज होते हैं यानी छूट होती है वो क्या होती है। कोई भी श्रमिक बिना रुके निरंतर कार्य नहीं कर सकता है। वर्क स्टडी द्वारा नई व उन्नत विधि का विकास कर श्रमिक द्वारा तथा ऊर्जा को कम कर सर्वाधिक economical useful and effective method का विकास हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर सामान्यतः कार्य करते हैं तो निम्न उप, निम्न कारणों का व्यवधान हो सकता है। तो यहाँ पर इसके जो दे रखे हैं श्रमिक की व्यक्तिगत आवश्यकताओं के लिए, थकान के कारण, टूल ग्राइंडिंग, मशीनिंग की सफाई आदि के कारण, तो ये सब दे रखा है, इसको आप लोग पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट आपका दे रखा है टाइप्स ऑफ अलाउंसेस जो दे रखे हैं उनकी बात हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो टाइप्स ऑफ अलाउंसेस जितने दे रखे हैं उनको एक बार देख लीजिएगा, वैसे ज़्यादा आता नहीं है दोस्त टाइप ऑफ अलाउंसेस, बट एक बार आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट आपका दिया गया है वर्क सैम्पलिंग क्या होता है, इसकी बात कर लें अगर। देखिए वर्क सैम्पलिंग यह एक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन कई बार पूछा भी जा चुका है। यह एक स्टैटिकल टेक्निक्स है जो कि विभिन्न गतिविधियों विभिन्न गतिविधियों में लेबर द्वारा खर्च समय का अनुपात ज्ञात करने में प्रयुक्त की जाती है। कहने वाला वर्क सैम्पलिंग क्या है, यह एक स्टैट स्टैटिकल तकनीकी नहीं है, ठीक है, जो कि विभिन्न गतिविधियों में लेबर द्वारा खर्च समय के अनुपात को ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त की जाती है। अतः इस विधि द्वारा दिया गया है रैंडम ऑब्जर्वेशन द्वारा डिले व work work wanted tool process time का अनुपात ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर इसके बाद ये दे रखा है प्रिंसिपल ऑफ वर्क सैम्पलिंग, तो इसको एक बार आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो दिया गया उसकी बात अगर हम लोग कर लें, एप्लीकेशंस ऑफ वर्क सैम्पलिंग दे रखा है दो विभागों की दक्षता की तुलना करने के लिए, ठीक है। तो इन सबको एक बार आप देख लीजिए। नेक्स्ट आपका जो है लास्ट है इस चैप्टर से दोस्त आपका मजदूरी तथा प्रोत्साहन योजनाएं। तो मजदूरी और जो आपकी प्रोत्साहन योजनाएं कई बार पूछी जा चुकी हैं, ठीक है। इसमें इसका इंट्रोडक्शन है, देख लेते हैं सबसे पहले। यह सबसे प्रमुख एवं जटिल कारक है जो प्रबंधन व श्रमिक के मध्य संबंधों पर प्रभाव डालता है। अतः औद्योगिक क्षेत्र में वेतन प्रणालियों को वेतन प्रणालियों को अशांति का प्रमुख कारण माना गया। कहने वाले जो आपके प्राइवेट इंडस्ट्री इंडस्ट्री वगैरह हैं, इनमें जो वर्कर्स और जो आपका मैनेजमेंट होता है, इनके बीच में जो अशांति का सबसे बड़ा एक कारण है वो क्या होता है, सैलरी होती है, ठीक है। क्या होती है, सैलरी होती है। अर्थात वेतन प्रणाली का श्रमिक के कार्य के आधार पर संतोषजनक होना अत्यंत आवश्यक है। कहने का मतलब जो है वेतन प्रणाली का जो श्रमिक कार्य के आधार पर उसमें क्या संतोषजनक होना बहुत ही आवश्यक है। फलस्वरूप आधुनिक युग में जो आपके उद्योग हैं, उद्योग में वेतन प्रणाली अत्यधिक विकसित एवं संतोषजनक है। श्रमिक का वेतन ही उसकी आय का स्रोत है। कहने वाला जो यहाँ पर श्रमिक कार्य कर रहा है उसके जो वेतन मिल रहा है, उसे जो सैलरी मिले उसका ही उसकी वही आय है, आय का एक स्रोत होता है, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आ गया इसका इंट्रोडक्शन। अब यहाँ पर आपको दिया गया टेलर्स डिफरेंस Difference differential price rate system. तो इसको एक बार आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपका। बोनस सिस्टम आपका होता है, आ, कई बार पूछ लेता है एग्जामिनर बोनस सिस्टम क्या। देखिए ऐसे उद्योग व उपक्रम जहाँ पर जो आपकी क्या है बोनस मिलता है एक तरह से देखें, मान लीजिए अगर आपकी जो कंपनियां, एग्जांपल देकर मैं आपको समझा देता हूँ, कंपनियों में बोनस प्रणाली इस तरह से रखी जाती है कि अगर आप पूरा तीस दिन, आपका महीना तीस दिन का, एक मंथ तीस दिन का, अगर आप पूरा तीस दिन कंपनी जाते हैं, ठीक है, तो उसमें आपका क्या है, कंपनियां एक हज़ार का बोनस रख देती हैं। अगर आप पूरा तीस दिन जाएंगे तो आपको एक हज़ार रुपये का अटेंडेंस अवार्ड दिया जाएगा। या फिर कई कंपनियां इससे कम का भी रख देती हैं, कई इससे ज़्यादा का भी रख देती हैं। तो यही एक तरह से आपकी बोनस प्रणाली है, ठीक है। तो इसको आप लोग समझ गए होंगे। और इनके मेथड्स दे रखा है तो जिसको आप लोग क्या कर सकते हैं दोस्त, देख सकते हैं। ग्रुप बोनस सिस्टम क्या होता है, ठीक है। देखिए इस प्रणाली के अंतर्गत प्रतिष्ठान में विभिन्न विभागों या उप विभागों में निश्चित अंतराल पर सभी को एक निश्चित बोनस निश्चित अनुपात में बांटा जाता है। क्या कहलाता है आपका? ग्रुप बोनस सिस्टम कहलाता है, ठीक है। अब इन्वेंट्री कंट्रोल तो दोस्तों आप पहले ही पढ़ चुके हैं, किसमें आपने आईएमईडी में पढ़ा होगा इन्वेंट्री कंट्रोल आपका क्या होता है। फिर भी एक बार मैं आपको बता देता हूँ, एक ऐसी वैज्ञानिक विधि है जो यह बताती है कि उत्पादन की मांग, उत्पादन की मांग के अनुरूप कितनी मात्रा में आवश्यक सामग्री भंडारण यानी स्टोर में उपलब्ध है या रखी जाए, जिससे यह समय पर सही मात्रा में सही पदार्थ की मितव्ययी ढंग से आपूर्ति की जा सके। कहने का मतलब बड़ी बड़ी कंपनियों में जो आपका इन्वेंट्री कंट्रोल होता है वो इस प्रकार से होता है, वैज्ञानिक विधि है। इसमें आपका क्या है, स्टोर होता है, इसमें जो भी कंपनी में जो भी बन रहा होता है उसका मटेरियल रखा जाता है और उसकी इन्वेंट्री कंट्रोल के द्वारा ही आपूर्ति ना हो, इसलिए इन्वेंट्री कंट्रोल का यूज़ किया जाता है, ठीक है। किस समय में हमें वहाँ पर मटेरियल खरीदना है, किस समय में कितना रखना है, यही सब आपका दे रखा है। अब नेक्स्ट आपका दिया गया एबीसी विश्लेषण तकनीकी। अब एबीसी विश्लेषण तकनीकी तो मैं आपको दोस्त बताने वाला हूँ नहीं, ये आप लोगों ने आईएमईडी में पढ़ रखा है और आईएमईडी का वीडियो मैंने बना रखा है पहले, तो वहाँ से आप लोग इसको देखना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट आपका दिया गया है, ये भी आईएमईडी से ही आपका क्वेश्चन लिया गया हुआ है, ठीक है। अब बात करते हैं आपके difference of accident, definitions of accident जो आपकी दे रखा है। तो एक्सीडेंट की दुर्घटना, दुर्घटना को निम्न प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। कोई भी ऐसी अप्रत्याशित घटना जिससे न जाने न मान की क्षति पहुंचे, यह दुर्घटना कहा जाता है। कहने का मतलब कोई भी आपकी ऐसी दुर्घटना जिसे जान की और माल दोनों की क्षति पहुंचती है, अब यह कहलाती दुर्घटना कहलाती है। ये डिफिनीशन ऑफ दुर्घटना दे रखा है, तो इसको आप लोग एक बार देख सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर आपका दिया है क्लासिफिकेशन ऑफ एक्सीडेंट। तो क्लासिफिकेशन मतलब किस प्रकार से एक्सीडेंट का वर्गीकरण यहाँ पर किया गया है। चोट की प्रकृति के आधार पर, ठीक है, कई तरह के आपके एक्सीडेंट होते हैं, तो ये सब दे रखा है। अब उसके बाद ये आपका दोस्त यही ये टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिसकी मैं बात कर रहा था, ठीक है, जो मैंने पीडीएफ प्रोवाइड करा रखी दोस्त पहले से ही। तो यहाँ पर आप देख लीजिए जो आपके एक्ट दे रखे हैं, ठीक है, तो इन दोनों में से कोई एक्ट आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। सुरक्षा के लिए कारखाना अधिनियम आपका जो 1919 है वो हो सकता है, या फिर भारतीय कारखाना अधिनियम 1948 क्या है, ठीक है, इन दोनों में से कोई एक आपका एक्ट जरूर आएगा। और ये आपका ई ओ क्यू, ठीक है, E O Q economic order quantity क्या है, कई बार पूछा जा चुका है आपका। तो दोस्त आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसकी पीडीएफ और notes के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।